ये ऑटोमेटिक ही इस कैलकुलेटर में कैलकुलेट हो रहा है। सिर्फ आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको इसमें ग्रॉस टोटल इनकम डालनी है, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं यश गौतम, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं new income tax calculator और old income tax calculator के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते होंगे, तो स्लैब रेट है, NEW SLAB रेट और OLD SLAB रेट, जिसको हम न्यू रिजिम और ओल्ड रिजिम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसलिए मैंने इस Excel Sheet पर दो कैलकुलेटर तैयार किए हैं। अब ये दो कैलकुलेटर किस लिए तैयार किए हैं, देखिए आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको new income tax calculator में ग्रॉस टोटल इनकम डालकर सिर्फ और सिर्फ आपको क्या डालना है, ग्रॉस टोटल इनकम, और बाकी आपका टैक्स कैलकुलेट हो जाएगा। ठीक है, और फिर उसके बाद old income tax calculator में भी आपको डालना है। क्यों? क्योंकि आपको सबसे पहले ये जानना है कि आपका जो टैक्स है वो किसके अकॉर्डिंग कम है। कैलकुलेट करके भी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। और दोस्तों यदि आप इस शीट को, Income Tax Calculator को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप इस कैलकुलेटर को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको new income tax calculator के बारे में बताता हूं। मान लीजिए हम सबसे पहले कम ग्रॉस टोटल इनकम लेकर चलते हैं। तो सबसे पहले हम डालते हैं ढाई लाख। ठीक है, हमने यहाँ पर डाल दी। और बात करें हम डिडक्शन की, तो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा या मैं आपको बता देता हूँ, यदि आप new income tax slab rate में या न्यू रिजिम में जाना चाहते हैं तो आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी या आप कोई भी डिडक्शन नहीं ले सकते। ठीक है, किसी भी प्रकार की। आप कहेंगे इसमें तो लॉस हो जाएगा, लॉस नहीं होगा यदि आपने NEW SLAB रेट और OLD SLAB रेट के दोनों जो स्लैब हैं आपने देखे हों तो होता क्या है, इसमें सारी जो डिडक्शंस हैं ये नहीं मिलेंगी, बट इसमें जो टैक्स रेट है वो कम हो जाता है। 20 की जगह पर आपका 10 कैलकुलेट हो जाएगा। ग्रॉस टोटल इनकम यहाँ पर हमने ढाई लाख रुपए डाल दी, डिडक्शन इसमें कोई नहीं लेंगे। और जैसे कि आपको पता है ढाई लाख रुपए हमारे एग्जाम्प्ट होते हैं, उस पर कोई भी टैक्स नहीं होता है, तो इसलिए यहाँ पर टैक्स कैलकुलेट नहीं हुआ। मान लीजिए यहाँ पर आपकी इनकम जो ग्रॉस टोटल इनकम है वो पाँच लाख रुपए है, ठीक है, पाँच लाख रुपए यहाँ पर डाल दिए हमने। और देखिए ढाई लाख का कोई टैक्स नहीं बनेगा, एग्जाम्प्ट है। ढाई लाख का फाइव परसेंट टैक्स कितना होगा, साढ़े बारह हज़ार रुपये। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या हम इसमें rebate under section eighty seven A ले सकते हैं? यदि आपको पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा ले सकते हैं या नहीं। साढ़े सात लाख का कितना टैक्स बनेगा, सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। ठीक है, और इस पे एजुकेशन सेस भी लगता है फोर परसेंट, किसका, जो हमारा टैक्स है उसका फोर परसेंट, पंद्रह सौ हो गया। तो टोटल टैक्स पेबल कितना हो गया, उनतालीस हज़ार रुपये। आपका टीडीएस कटा है बीस हज़ार रुपये। सिर्फ आपको टीडीएस की अमाउंट डालनी है, बाकी जो आपका टैक्स पेबल होगा उसमें से माइनस हो जाएगा। तो अब आपको टीडीएस था आपका बीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार आपका टैक्स में से माइनस हो गया, तो कितना बचा आपका टैक्स पेबल, उन्नीस हज़ार रुपये। अब यह मान लीजिए आपका टीडीएस आपके टैक्स से भी ज़्यादा है, जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये टीडीएस कटा है, ठीक है, आपका टैक्स कितना बना था उनतालीस हज़ार, तो ये यहाँ पर टैक्स पेबल नहीं होगा, यहाँ पर रिफंड रहेगा कितना, एक हज़ार रुपये। तो मैंने यहाँ पर डाल दी ग्रॉस टोटल इनकम बीस लाख रुपए, टैक्सेबल इनकम भी सेम रहेगी क्योंकि डिडक्शन इसमें हम नहीं लेते। तो यहाँ पर जो हमारा टैक्स बनेगा कितना बनेगा, इसको हम जीरो कर देते हैं फिलहाल टीडीएस को, तो तीन लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है, इस पर एजुकेशन सेस लगा फोर परसेंट, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये, और टोटल टैक्स पेबल कितना बना, तीन लाख इक्यावन हज़ार रुपये। यदि आपकी ग्रोस टोटल इनकम बीस लाख रुपए है तो टैक्स कितना बनेगा, तीन लाख इक्यावन हज़ार रुपये। टीडीएस होगा तो उसको हम माइनस कर देंगे। जैसे हमने एक लाख रुपए माइनस किया तो दो लाख इक्यावन हज़ार रुपये हो गया। ठीक है, कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं करना आपको, सिर्फ इसमें ग्रोस टोटल इनकम डालनी है, जितनी आपकी इनकम है वो डालनी है कुल मिलाकर। ठीक है, तो ये तो था new income tax calculator. अब यहाँ पर हम बात करते हैं old income tax calculator की। इसमें भी सेम ही फॉर्मूले हैं, लाख रुपए करते हैं। ठीक है, पाँच लाख रुपए कर दिए हमने, तो पाँच लाख का कितना बना, साढ़े बारह हज़ार रुपये। अब मान लीजिए हमारा एटीसी में हमने पच्चीस हज़ार रुपये की एलआईसी की पेमेंट करते हैं। ठीक है, तो ये क्या हुआ, हमारे पाँच लाख में से डिडक्शन हमेशा माइनस होती है, तो बचा कितना, चार लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये। अब हमारा जो टैक्स कैलकुलेट ऑटोमेटिक हुआ वो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये हुआ। ठीक है, अब सपोज करिए ये हमारी साढ़े सात लाख रुपये है, ठीक है, और इसमें हमारी एक लाख रुपए एट्टी सी में डिडक्शन है, तो कितना हो गया टैक्सेबल इनकम छः लाख पचास हज़ार रुपये। तो टैक्स कितना बना बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। एजुकेशन सेस पे फोर परसेंट कैलकुलेट हुआ। टोटल टैक्स पेबल कितना बना चवालीस हज़ार दो सौ रुपये। कुछ भी नहीं करना, यहाँ पर ग्रोस टोटल इनकम डालनी है और डिडक्शन है तो डिडक्शन इसमें बस अमाउंट डालनी है आपको। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। सात लाख अस्सी हज़ार रुपये ग्रोस टोटल इनकम है, ठीक है, डाल दिया हमने। हमारा टैक्स कितना आ गया, इसे हम टीडीएस को फिलहाल जीरो कर देते हैं। कितना आ गया तिरालीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। किसके according? New income tax regime के अकॉर्डिंग, यानी कि NEW SLAB rate के अकॉर्डिंग हमारा टैक्स बनता है तिरालीस हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। ठीक है, अब चलते हैं ओल्ड की तरफ। इसमें हमारी जो इनकम है सेम रहेगी, वही डालेंगे, सात लाख अस्सी हज़ार रुपये डाल दिया। चलो मान लीजिए हमारी इसमें एटीसी की डिडक्शन थी एक लाख रुपए, ठीक है, कितनी बची छः लाख अस्सी हज़ार रुपये। ठीक है, तो हमारा टैक्स कितना बनेगा इसमें, हमारा बन जाएगा पचास हज़ार चार सौ चालीस रुपये। इसमें कितना बनना है तिरालीस, तो हमें फ़ायदा किसमें है, new income tax regime में, किसमें, NEW SLAB rate में हमें बेनिफिट है। तो हम कौन सी चूज़ करेंगे या किसमें जाएंगे, न्यू रिजिम में, क्योंकि हमें ओल्ड रिजिम में टैक्स ज़्यादा देना पड़ रहा है, लेकिन फ़ायदा हमें किस में है, न्यू रिजिम में। तो हम जाएंगे किस में, न्यू रिजिम में। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। दोस्तों यदि आप new income tax calculator और old income tax calculator को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर अभी डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों अब मैं बात करता हूँ 87A rebate, under section 87A rebate की, तो न्यू रिजिम में भी 87A rebate ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।